सभी मित्रों को जय माता जी जय स्री राधे कृष्णा आईए आज मंगली दोस्ट के बारे में हम जानते हो मंगली दोस्ट किस प्रकार से हमारी जन्म पत्री में होता है और मंगली दोस्ट के परिवार क्या है मंगली दोस्ट किस प्रकार से दूर किया जा सकता है इस विसर मे हम चर्चा करते हैं जब हमारी जन्मकुंडली में बारा भाव होते हैं हमारे जन्मकुंडली में पहले भाव में चौथे भाव में साथमे भाव में आठमे भाव में और बारमे भाव में जब मंगल देवता विराजमान हो जाते हैं तो हमारी जनपत्री मंगल ग्रह से पेडित हो जाती मंगली दोस हो जाता है हमारी जनपत्री में और जब मंगली दोस हो जाता है तो हमारे बिवाह में बहुत बिलम हो जाता है कई बार हम प्रयास करते हैं बिवाह हो जाए लेकिन देरी पे देरी होती चली जाती है बिलम होता रहता है इससे आप मंगल दोस का परिहार करें मंगल दोस दूर करने का उपाय करें